बगल में पोटली दबाए एक सिपाही थाने में घुसा और सहसा थानेदार को सामने पाकर सैल्यूट मारा। थानेदार ने पोटली की तरफ़ निहारा। सैल्यूट के झटके में पोटली भिंज गई, उसमें से एक गाढ़ी सी कत्थई बूंद रिस गई। थानेदार ने पूछा, अबे, इस पोटली में से क्या टपका रहा है? क्या कहीं से शरबत की बोतलें मार के ला रहा है? सिपाही हड़बड़ाया, हुजूर, इसमें शरबत नहीं है। और शरबत नहीं है, घबराता क्यों है? हद है, शरबत नहीं है तो क्या शहद है? सिपाही कहा, सर, शहद भी नहीं है, इसमें से तो कोई और ही चीज़ बही है। और ही चीज़? तो खून है क्या? अबे जल्दी बता, क्या किसी मुर्गे की गर्दन मरोड़ दी या किसी मेमने की टांग तोड़ दी? अगर ऐसा है तो बहुत अच्छा है, पकाएँगे, हम भी खाएँगे, तुझे भी खिलाएँगे। सिपाही घिघियाया, सर, न पका सकता हूँ, न खा सकता हूँ, मैं तो बस आपको दिखा सकता हूँ। इतना कहकर सिपाही ने वो पोटली मेज पर खोली। देखते ही थानेदार की भी आत्मा लोली। उस पोटली से निकले किसी नौ, नौजवान के दो कटे हुए हाथ। थानेदार ने पूछा, बता क्या है बात, ये क्या कलेश है? सिपाही बोला, हुजूर, रेलवे लाइन एक्सीडेंट का केस है। एक्सीडेंट का केस है तो यहाँ क्यों लाया है? और 20 परसेंट बॉडी ले आया, 80 परसेंट कहाँ छोड़ाया है? सिपाही बोला, माई बाप, ये बंदा इसीलिए तो शर्मिंदा है क्योंकि 80 परसेंट बॉडी तो ज़िंदा है, पूरी लाश होती तो यहाँ क्यों लाता, वहीं उसका पंचनामा न बनाता। लेकिन हुजूर गजब बहुत बड़ा हो गया, वो तो हाथ कटवा के खड़ा हो गया। रेल गुजर गई तो मैं दौड़ा, वो तना था मानिंदे हथौड़ा, मुझे देख के मुस्कुराने लगा और अपनी ठूंठ बाहें हिला हिला के बताने लगा, ले जा ले जा, ये फालतू हैं, बेकार हैं, और बुला ले कहाँ पत्रकार हैं, मैं उन्हें बताऊँगा कि काट दिए। किस लिए? इसलिए कि मैंने झेला है भूख और गरीबी का एक लंबा सिलसिला। पंद्रह साल हो गए, इन हाथों को कोई काम ही नहीं मिला। हाँ, इसलिए इसलिए मैंने सोचा कि फालतू हैं, बेकार हैं, इन्हें, इन्हें काट दूँ और इस सोए हुए जनतंत्र के आलसी पत्रकारों को लिखने के लिए प्लॉट दूँ, प्लॉट दूँ कि इन कटे हुए हाथों में पंद्रह साल की रोजी रोटी की तलाश है, आदमी ज़िंदा है और ये उसकी तलाश की लाश है। इन्हें उठा ले, अरे इन दोनों हाथों को उठा ले, कटवा के भी मैं तो ज़िंदा हूँ, तू क्या मर गया? हुजूर इतना सुनकर मैं तो डर गया। जिन्न है या भूत, मैंने किसी तरह अपने आप को साधा, हाथों को झटके से उठाया, पोटली में बांधा और यहाँ चला आया। अभी अब इनकी रिपोर्ट कैसे बनाऊँ? इन्हें जलाऊं या दफनाऊं?
थानेदार बोला, मामला सीरियस है, पर जलाने या दफनाने में काहे की बहस है? अरे नादान आदमी ज़िंदा है तो दौड़ के जाओ और पूछ के आ कि हिंदू है या मुसलमान। हिंदू है तो हाथों की चिता बना, मुसलमान है तो दफना। सिपाही बोला, हुजूर, अब मुझे न भेजें और इन हाथों को भी अब आप ही सहेजें। थानेदार भी घबरा गया, कटे हाथों को देख के चकरा गया, बोला, इन्हें मेडिकल कॉलेज ले जा, लड़के इन्हें देख के नहीं डरेंगे, इनकी चीर फाड़ करके स्टडी करेंगे। पता नहीं इसके बाद क्या हुआ, लेकिन घटना ने मन को छुआ। अरे उस पढ़े लिखे नौजवान ने अपने दो हाथों को खो दिया। और सच कहता हूँ कि टाइम्स ऑफ़ इंडिया में एक दक्षिणी युवक के बारे में ये खबर पढ़ के मैं रो दिया रो दिया। और सोचने लगा कि इसे पढ़कर हमारे तथाकथित बड़े बड़े लोग शर्म से क्यों नहीं गड़ गए? अरे आज आपकी ही कृपा से एक अकेले पेट के लिए दो हाथ भी कम पड़ गए। वो उगता गया आपके झूठे वादों, झूठी बातों से, वरना वो क्या नहीं कर सकता था अपने इन दो हाथों से। वो इन हाथों से किसी मकान का नक्शा बना सकता था, हाथों में बंदूक थाम के देश को सुरक्षा दिला सकता था, इन हाथों से वो कोई सड़क बढ़ा सकता था, क्रेन से सामान चढ़ा सकता था, और तो और ब्लैक बोर्ड पर ह से हाथ लिखकर बच्चों को पढ़ा सकता था। मैं सोचता हूँ इन्हीं हाथों से उसने बचपन में तिमाही, छमाही, सालाना परीक्षाएँ दी होंगी, माँ से पास होने की दुआएँ ली ली होंगी, इन्हीं हाथों में वो प्रथम श्रेणी में पास होने की खबर लाया होगा, इन्हीं हाथों से उसने खुशी का लड्डू खाया होगा, इन्हीं हाथों में उसने डिग्रियाँ सहेजी होंगी, इन्हीं हाथों से उसने अर्जियाँ भेजी होंगी, और अगर काम पा जाता तो ये निपूता इन्हीं हाथों से माँ के पाँव भी छूता, खुशी के मौके पे इन हाथों से डफली बजाता और किसी खास रात को इन हाथों से दुल्हन का मुखड़ा उठाता, इन्हीं हाथों से झुंझुना बजाकर बेटी को बहलाता, रोते हुए बेटे के गाल सहलाता। पर तूने तो काट लिए मेरे दोस्त, लेकिन तू कायर नहीं है। कायर तो तब होता जब समूचा कट जाता और देश के रास्ते से हमेशा हमेशा को हट जाता। सरदार भगत सिंह ने ये बताने के लिए कि देश में गुलामी है, पर्चे बांटे, और तूने बेरोजगारी है ये बताने के लिए हाथ काटे। मैं कोई बड़ी बात कह रहा हूँ ऐसा तो मुझे भ्रम नहीं है, लेकिन प्यारे तू किसी शहीद से कम नहीं है, तू किसी शहीद से कम नहीं है, क्योंकि तेरी शहादत के पीछे लाखों बेरोजगार नौजवानों की कतार है और उस पूरी कतार की यही पुकार है कि हमारे भूखे नंगे परिवारों को रोजी रोटी का इंतजाम दो, हमें काम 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 दो।